बधाई देता हूँ। Bellwether international school Mumbai Bharat का एक अग्रणी स्कूल फ्रेंचाइजी ब्रांड है, जो भोपाल में भी निवेश के बेहतर।
फाइनल में प्रवेश करती है। शिव शक्ति इलेवन। सरोज की दूसरी ball, good length, forward defence किया। ओपनर बैट्समैन विकेट पर हैं नैश और मोहित झाबा, स्ट्राइकिंग एंड पर है नैश। और इस बार miss time shot, cover point पर फील्डर गेंद के नीचे, पहला विकेट शून्य पर। शिव शक्ति इलेवन को झटका। आई है DR.RAZA Cricket Club की तरफ। औसाफुर रहमान, भोपाल शहर जो प्रसिद्ध है हॉकी खेल के लिए, 1936 के बर्लिन ओलंपिक से लेकर सन 2000 के सिडनी ओलंपिक तक आठ ओलंपियन इस शहर ने दिए हैं, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीते हैं। सन 1936 के बर्लिन ओलंपिक खेलों में दो, और औसाफुर रहमान भी नेशनल हॉकी प्लेयर हैं। उनके बड़े भाई Altafur Rahman international hockey player, जो जूनियर इंडिया और सीनियर इंडिया टीम से खेल चुके हैं। औसाफ चोट लगने के कारण जिन्होंने एक गंभीर चोट के शिकार हो गए थे, उसके बाद से उन्होंने हॉकी खेल को छोड़ा। और यहाँ सरोश फुल टॉस गेंद सीधे बल्ले से कवर्स के फील्डर के बाईं तरफ गेंद को खेला और लेफ्ट हैंडेड फील्डर है वहां पर। अच्छी फील्डिंग, अच्छा थ्रो, चमकीला क्रिकेट, तेज क्रिकेट। पहला रन बहुत तेजी के साथ पूरा किया। औसाफ मैच खेलते समय चोटिल हो गए थे, उसके बाद काफ़ी अरसे क्रिकेट से, खेल से, हॉकी खेल से दूर रहे। उसके बाद इंजरी को उन्होंने रिकवर किया और अभी भी खेलते हैं अपने डिपार्टमेंटल टूर्नामेंट्स में। शिव शक्ति इलेवन, एक रन एक विकेट।
मोहित झाबा के लिए पहली गेंद डिफेंस किया। Under 15, under 17, under 19, under 23 MP team represent करने वाले बल्लेबाज हैं मोहित झाबा। इस टूर्नामेंट में चार मैचेस में 142 रन उन्होंने बनाए हैं। सेकंड प्लेस पर चल रहे हैं रन बनाने के मामले में। दो अर्धशतक लगाने वाले एकमात्र बल्लेबाज Bhopal Premier League 2024 में मोहित झाबा। कप्तान सरोज की गेंद प्लेसमेंट बहुत बढ़िया, दो फील्डर के बिल्कुल बीचों बीच बैटर पैर को बिल्कुल जोड़ कर रखा। एक सिंगल के साथ अपना खाता खोला मोहित झाबा ने। नैश बगैर खाता खोले आउट हुए, सुरजीत ने उन्हें कैच किया सरोज की गेंद पर और एक ओवर के बाद शिव शक्ति इलेवन का स्कोर दो रन एक विकेट के नुकसान पर। अच्छी शुरुआत गेंदबाज सरोज के द्वारा, उत्साह भरते हुए अपने साथियों में, क्योंकि जब कप्तान फ्रंट से लीड करता है, अच्छा प्रदर्शन करता है, तो उसका प्रभाव उनके खिलाड़ियों में नजर आता है। एक ओवर शिव शक्ति इलेवन, दो रन एक विकेट। अरमान। दूसरे ओवर की शुरुआत हाफ वाली पर लेकर ड्राइव किया, ओवर पिच गेंद मिली थी, थोड़ा सा पीछे चले गए थे, क्रीज की गहराई का फायदा उठाना चाहते थे मोहित झाबा, लेकिन बैट के बिल्कुल अंदरूनी हिस्से पर गेंद टकराने के बाद शॉर्ट मिड विकेट पर पहुंची बगैर किसी रन के। दो रन एक विकेट। दूसरा ओवर चल रहा है, पहला क्वार्टर फाइनल इस टूर्नामेंट का। इस बार फुल टॉस गेंद, कवर ड्राइव, लेकिन फील्डर के पास रन लेने की कोई कोशिश नहीं की दोनों खिलाड़ियों ने। जानते थे कि बहुत तेजी के साथ पहुंच रही है कवर्स के फील्डर की तरफ। मिड ऑफ पर खड़े हैं सरोश कप्तान, तारीफ करते हुए गेंदबाज अरमान की। रेहान खड़े हैं कवर्स पर, जिन्होंने प्री क्वार्टर फाइनल जिताया था आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर। स्लो गेंद, धीमी गेंद, चेंज ऑफ पेस का मिश्रण, लेकिन गेंद बाउंड्री के बाहर पहुंचा दी बैट्समैन मोहित झाबा ने। पहला छक्का शिव शक्ति इलेवन की पारी का। मोहित झाबा के जो छक्के हैं इस टूर्नामेंट में, उनकी संख्या हो चुकी है 16। सबसे ज्यादा छक्के नवीन सिंह के नाम पर 18 छक्के।
इस बार फुल टॉस गेंद, कवर पॉइंट के फील्डर ने बहुत फुर्ती के साथ वन बाउंस गेंद को रोका। नो बॉल का सिग्नल अंपायर की ओर से, फ्री हिट वाली बॉल, परेशान होंगे गेंदबाज अरमान। एक छक्का लग चुका, अगली गेंद उनकी no ball, over stepping, free hit वाली बॉल। सरोज लगातार गेंदबाज के साथ बातचीत करते हैं, ये एक अच्छे कप्तान की निशानी है। एक सिंगल स्कोर पहुंचा इस सिंगल रन के साथ 10, एक विकेट के नुकसान पर। पारी का दूसरा ओवर चल रहा है, पावर प्ले का अंतिम ओवर, आठ रन बन चुके हैं इस ओवर में। फ्री हिट वाली बॉल, बड़ा शॉट खेलने की कोशिश, शॉर्ट गेंद रखी, बल्लेबाज के इरादे को पढ़ लिया था गेंदबाज अरमान ने। तारीफ करनी होगी अरमान की, ऐसे प्रेशर सिचुएशन में बहुत अच्छा कंट्रोल किया और निरंतर उनके साथ कप्तान बातचीत करते हैं जो मिड ऑफ पर फील्डिंग कर रहे हैं। फील्ड की जमावट, पांच फील्डर ऑफ साइड पर लिए हैं, एक शॉर्ट फाइन थर्ड मैन, उनके अलावा एक पॉइंट कवर्स, एक्स्ट्रा कवर और मिड ऑफ, ये ऑफ साइड और फील्डर। और साफ के लिए फुल टॉस गेंद, बड़ा शॉट, गेंद देखना है, सीधे पहुंची वाइडिश मिड ऑन बाउंड्री के फील्डर के पास। फ्री हिट वाली बॉल थी, आउट हुए हैं औसाफुर रहमान। फ्री हिट वाली बॉल डॉट कर दी थी तो दूसरा झटका लगा दूसरे ही ओवर में। Shivshakti इलेवन परेशानी में, दस रन दो विकेट के नुकसान पर। गेंदबाज अरमान, आज ये मुकाबला बहुत ही कश्मकशपूर्ण होगा। अरमान पावर प्ले की अंतिम बॉल और एक और विकेट, बिल्कुल पैरों के बीच से गेंद स्टंप पर टकराई। तीन विकेट पर दस रन।
डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब के बीच ग्रुप सी में मुकाबले आपस में हो चुके हैं, जिसमें पराजित हुई थी डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब से शिव शक्ति इलेवन। दो विकेट से जीत हासिल की थी डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब ने, यानी आमने सामने एक बार रह चुकी हैं ये टीमें तो जानती हैं कौन सी टीम कितनी स्ट्रांग है। उसके अलावा Shivshakti इलेवन ने अपना दूसरा मुकाबला खेला था और Sanjay Sharma double four double five को फिफ्टी सेवन रन से हराया। उसके बाद तीसरे लीग मुकाबले में जब उन्हें क्वालिफाई करना था प्री क्वार्टर के लिए, उन्होंने भोपाल मैवरिक्स को सबसे बड़ी जीत छियानवे रनों से हराया था और प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले में एसके एंटरप्राइजेस को चार रन से हराया। नए बैट्समैन कपिल, बॉलर सिद्धार्थ महोबा। अरमान एक ओवर, आठ रन, दो विकेट। स्ट्राइकिंग एंड पर मोहित झाबा। एक और बायां हाथ का बल्लेबाज, शॉर्ट गेंद, बहुत ही ऊँचा, बहुत लंबा छक्का। अपने छक्कों की संख्या बढ़ा दी है, दो छक्के लगा चुके हैं, सत्रह छक्के इस टूर्नामेंट में मोहित झाबा के नाम पर। मोहित झाबा का स्कोर पहुँच चुका है चौदह रन, सात गेंदें अभी तक उन्होंने खेली हैं और दो छक्के लगाए हैं। पहले शुरुआत में गेंद को देखा, बाहर तेज गेंद ऑफ़ स्टंप के बाहर, अंपायर ने थोड़ा सोचने के बाद डिसीज़न दिया, आदिल ने वाइड का। बल्लेबाज का प्रेशर गेंदबाज के ऊपर नज़र आता हुआ, पावर प्ले पूरा हो चुका है, तीसरा ओवर चल रहा है। जो प्लेयर टी शर्ट पहने हैं डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब के, आप बैठ जाएँ वहाँ पर, पीछे बैठ जाएँ आप लोग। मोहित झाबा फुल टॉस गेंद, वाइडिश में डाउन बाउंड्री पर, छह रन, तीसरा छक्का उनके बैट से।
हो जाते हैं मोहित झाबा। 18 छक्के अब उनके नाम पर और 18 ही छक्के लगाए हैं नवीन सिंह चौहान ने। बढ़िया बॉलिंग शफल होते हुए ऑफ़ स्टंप की तरफ़ आते हुए देख लिया था मोहित झाबा को। बॉलर सिद्धार्थ महोबा ने बिल्कुल उनके पैरों पर गेंद को रखा, ज़्यादा जगह नहीं दी। एक सिंगल के साथ मोहित झाबा पहुँचे नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर और Shivshakti इलेवन का स्कोर 24 तीन विकेट के नुकसान पर ढाई ओवर के बाद। मिड ऑफ़ पर सरोश गेंदबाज के साथ बातचीत करने के बाद वापस लॉन्ग ऑन, लॉन्ग ऑफ़ पर। बाहर पटकी हुई गेंद गेंद की स्पीड को टर्न करना चाहते थे। अच्छा निर्णय कपिल का, जानते हैं कि दूसरे एंड का जो बैट्समैन है मोहित झाबा, वो परेशान कर रहा है DR.RAZA CRICKET CLUB के गेंदबाजों को, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्राइकिंग एंड पर लाया जाए। मोहित झाबा ने मात्र नौ गेंदें खेली हैं, 21 रन बना लिए हैं 233.3 के स्ट्राइक रेट के साथ। बाहर ऊपर गेंद, शॉट सही से कनेक्ट नहीं कर पाए। कवर पॉइंट के फील्डर ने फुर्ती दिखाई लेकिन बैलेंस नहीं रख पाए, थोड़ा सा लड़खड़ाते हुए, लेकिन रन उन्होंने नहीं बनाने दिया। सबसे ज्यादा विकेट इस टूर्नामेंट में अरविंद के नाम पर, जो एच एम एकता शाहरिक इलेवन के गेंदबाज हैं, चार मैच में बारह विकेट। सैयद इमरान ने तीन मैच में ग्यारह विकेट लिए हैं और यहाँ मोहित झाबा तैयार, अट्ठारह छक्के इस टूर्नामेंट में। शॉर्ट गेंद और ये उन्नीसवां छक्का इस टूर्नामेंट में छक्के लगाने के मामले में सबसे आगे चले गए हैं अब मोहित झाबा। सत्ताईस पर मोहित, इकतीस पे तीन, Shivshakti इलेवन। प्रयास शुरू कर दिए हैं। दस की रन संख्या पर तीन विकेट खो दिए थे पहले दो ओवर में Shivshakti इलेवन ने, लेकिन तीसरा ओवर जब रन संख्या पहुँच चुकी है इकतीस, दो ओवर में दस था, इस ओवर में स्कोर है इकतीस रन। इक्कीस रन वाला ओवर रहा, पहला ओवर दो रन वाला, दूसरा ओवर आठ रन वाला, तीसरा ओवर इक्कीस रन वाला। और Shivshakti इलेवन के कप्तान जिन्होंने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला लिया। अब जाकर थोड़ा सा प्रसन्न होंगे कि आखिरकार मोहित झाबा ने उन्हें उस परेशानी से निकाल लिया है। तीन ओवर, इकतीस रन, दस रन से अधिक का रन औसत। अभिषेक पांडे कप्तान। बैट्समैन कपिल के लिए शॉर्ट ऑफ़ लाइन गेंद चेस्ट हाइट पर आती हुई जिसे पुल करने का प्रयास किया था, लेकिन सफल नहीं हो पाए। गेंदबाज सरोज ने वापसी की है, एक ओवर किया, दो रन देकर एक विकेट लिए, लिया था। एक अच्छे ऑलराउंडर, बहुत ही हरफन मौला क्रिकेटर, हमेशा ही मुस्कुराते रहते हैं और लोगों को एनर्जी देते रहते हैं। चेरिश व्यक्तित्व है उनका। बड़े बॉलिंग रनअप के साथ गेंदबाजी। तेज गेंद लेग स्टंप के बाहर, अंपायर को कोई दिक्कत नहीं इस गेंद को वाइड घोषित करने में। अतिरिक्त रन के साथ शिवशक्ति इलेवन पहुँचा बत्तीस पर, तीन विकेट के नुकसान पर। ये तीसरा अतिरिक्त रन है, दो वाइड के रन, एक नो बॉल का रन शिवशक्ति इलेवन के लिए आ चुका है। चौथा ओवर चल रहा है, इंपॉर्टेंट होते जा रहे हैं हर ओवर। कप्तान सरोज की गेंद, नो बॉल का सिग्नल, अंपायर की आवाज़ आ गई थी, विकेट कीपर के हाथ में ये कैच पहुँचा। नो बॉल के साथ एक रन मिलेगा और साथ में अब एक फ्री हिट वाली बॉल मिलेगी कपिल को। ये दूसरी फ्री हिट वाली बॉल है इस मैच में। और समझा रहे हैं मोहित झाबा की किस तरह से बल्लेबाजी की जाए, गेंद को देखा जाए, पहले ही बल्ला ना चलाएँ, गेंद की लाइन में आकर गेंद को खेलें। मोहित खेल रहे हैं 11 गेंदों पर 27 रन बनाकर। कपिल एक पर फ्री हिट वाली बॉल, फील्डर थोड़ा सा परेशान होते हुए संकेत दुबे। और इस बार सुंदर स्ट्रोक, दो फील्डर के बीचों बीच गेंद को खेला गया डी पॉइंट बाउंड्री की तरफ़, सुंदर स्क्वायर ड्राइव, दो रन मिल पाए इस स्ट्रोक पर। बढ़िया बॉलिंग थी, पूरी लंबाई की, ज़्यादा जगह नहीं, ऑफ़ स्टंप की लाइन के थोड़ा सा बाहर, जिसे स्क्वायर ड्राइव के साथ दो रन के लिए खेल दिया डी पॉइंट बाउंड्री पर। कपिल पहुँचे तीन पर, शिवशक्ति इलेवन पैंतीस रन तीन विकेट के नुकसान पर। सरोज की गेंद बिल्कुल स्टंप के सामने, लॉन्ग ऑन पर कैच पकड़ाया गया, पूरी लंबाई की गेंद जिसे लंबाई में नहीं खेल पाए और चौथा बल्लेबाज आउट हुआ शिवशक्ति इलेवन का। स्कोर है पैंतीस रन।
कपिल आउट हुए, तीन रन बनाकर। कॉट सिद्धार्थ महोबा, बोल्ड सरोश। पाँच गेंदों पर यह रन बनाए, कोई चौका, कोई छक्का उनके बैट से नहीं आया। और साफ़ एक रन बनाकर आउट हुए। अभिषेक कप्तान है, बगैर खाता खोले आउट हुए। और नैश ने भी कोई रन नहीं बनाया है। The Dangal story presents Bhopal Premier League 2024 में सबसे ज़्यादा जो टीम टोटल है वो अंकुर क्लब का रहा है। उन्होंने 142 रन बनाए। दुष्यंत इलेवन के विरुद्ध Shivshakti इलेवन दो बार 100 से ज़्यादा रन बना चुकी है। एक बार एक सौ उनतीस, दूसरी बार 114। ये वो टीम है जिसने पहला मैच हारा था, लेकिन उसके बाद वापसी की इस टूर्नामेंट में। लेग स्टंप के तरफ़ जाती हुई गेंद, अच्छी गेंदबाजी कप्तान सरोज की। और जैसा उनके बारे में जितना भी हमें पता है, हम जो बता रहे हैं आपको, एक अच्छे हॉर्फल मौला खिलाड़ी हैं, गेंदबाजी, बल्लेबाजी, फील्डिंग सभी में बेहतरीन प्रदर्शन करते हैं। और इस टूर्नामेंट में भी बहुत अच्छा खेल दिखाया, टीम को बहुत अच्छी तरह से एकजुट करके रखा है उन्होंने। बाहर पैरों पर गेंद, सीधे बल्ले से गेंद को खेला नए बैट्समैन फैजान ने, अपना खाता खोला एक रन बनाकर। इस एक रन के साथ Shivshakti इलेवन का स्कोर चार ओवर के बाकी चौथा ओवर स्कोर है छत्तीस, चार विकेट के नुकसान पर। मोहित झाबा वापस बल्लेबाजी के सिरे पर। चार खिलाड़ियों को अपने सामने आउट होते हुए देखा है उन्होंने, लेकिन एक बहुत ही अच्छे क्रिकेटर, नेशनल लेवल के क्रिकेटर, बीसीसीआई के टूर्नामेंट्स में खेल चुके हैं। सामना करेंगे सरोज का। केवल सात रन आए हैं अभी तक सरोज के दोनों ओवर को मिला के। अच्छी गेंद, पूरा सम्मान दिया और जब सरोज गेंद को फील नहीं कर पाए तो तेजी के साथ मौका बनाया, रन पूरा किया, दूसरे रन के लिए पलटते हुए खिलाड़ी। और ये थोड़ा सा कमजोरी, ये रन जो बाद में आपको दिक्कत देंगे। दो रन इस गेंद पर जहाँ पर कोई रन नहीं होना था, सरोज ने प्रयास किया था, गेंद को नहीं रोक पाए। उसके बाद लॉन्ग ऑन के फील्डर ने कुछ अतिरिक्त ही प्रयास कर लिया, अतिरिक्त उत्साह में गेंद को फील करने गए और चार ओवर के बाद स्कोर है अड़तीस रन। पिछला ओवर 21 रन वाला था जिसमें बहुत धमाके हो रहे थे, तीन छक्के लगे थे, लेकिन इस ओवर में केवल सात रन दिए हैं DR.RAZA Cricket Club की टीम ने। चार ओवर के बाद नौ दशमलव पाँच शून्य रन प्रति ओवर के औसत के साथ अड़तीस रन चार विकेट, ये स्थिति है। टॉस जीतकर पहले बैटिंग करते हुए पहले।
बाएँ हाथ का एक और गेंदबाज, लेकिन इस बार लेग स्टंप के बाहर वाइड के साथ गेंदबाजी शुरू की है अरमान ने। पहली गेंद पर एक्स्ट्रा रन, स्कोर पहुँचा 39 पर। पांचवा अतिरिक्त रन, तीन वाइड, दो नो बॉल, दो फ्री हिट वाली बॉल भी थी, लेकिन केवल दो ही रन बन पाए उन दो फ्री हिट वाली बॉल पर। इस बार हेलीकॉप्टर शॉट की कोशिश, गेंद पहुँची शेर खान के पास जो शॉर्ट फाइन थर्ड मैन पर फील्डिंग कर रहे हैं और वहाँ अंपायर ने इशारा किया कि ये पैर से लगकर, शरीर से लगकर गेंद गई थी। लेग बाय का रन स्कोरर रोहित धाकड़ ने जोड़ा, स्कोर 40 चार विकेट पर। अच्छा कॉन्टेस्ट, अभी मैदान पर खामोशी छाई हुई है, लेकिन जैसे ही कोई विकेट गिरेगा या जैसे ही कोई बड़ा शॉट लगेगा तो जो बड़ी संख्या में दर्शक आज भी पहुँचे हैं अंकुर खेल मैदान पर, वे उत्साहित होंगे। फुल टॉस बॉल, कनेक्शन नहीं आ पाया, स्क्वायर के फील्डर की तरफ गेंद जा रही है और मोहित झाबा आराम से चहलकदमी करते हुए एक रन बनाकर पहुँच चुके हैं तीस पर। तेरह गेंदें उन्होंने खेली हैं, चार छक्के अभी तक लगाए हैं। उपस्थित सभी खेल प्रेमियों का हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं। भोपाल शहर पूरा उमड़ जाता है इस टूर्नामेंट के दौरान अंकुर खेल परिसर में। बाहर गति में परिवर्तन, बढ़िया बॉलिंग, शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद, लेकिन धीमी गेंद, बल्लेबाज ने पहले ही अपने बल्ला चलाया फैजान ने। चार गेंदों पर एक रन, स्कोर Shivshakti इलेवन इकतालीस, चार विकेट के नुकसान पर। तीसरा ओवर 21 रन वाला था, पिछला ओवर आया सात रन वाला और इस ओवर में अभी तक केवल तीन ही रन बने हैं। फैजान तैयार, बार हेलीकॉप्टर शॉट की कोशिश और एक हाथ से कैच लेने के प्रयास में गेंद पर निगाह सही से नहीं रख पाए, अन्यथा फैजान की पारी समाप्त हो जाती। अरमान बहुत ही शानदार बॉलिंग, शुरुआती जो दो बॉलर हैं, एक कप्तान सरोज जिन्होंने दो ओवर में नौ रन दिए, दो विकेट लिए, और दूसरे गेंदबाज जो बाएँ हाथ से गेंदबाजी कर रहे हैं अरमान, एक दशमलव चार ओवर दस रन दो विकेट। दूसरा ओवर है उनका, कोटे का अंतिम ओवर और अंतिम दो बॉल, इकतालीस पे चार। फुल टॉस हवा में, कप्तान सरोज गेंद के नीचे और आराम से कैच को पकड़ने के साथ पांचवां झटका दिया Shivshakti इलेवन को, इकतालीस पे पांच।
बॉलर इमरान, एक दशमलव पाँच ओवर, दस रन, तीन विकेट। पाँच में से तीन विकेट इमरान के नाम पर और दो विकेट कप्तान सरोज के नाम पर। बहुत बढ़िया बड़ा बॉलिंग रनअप, जितना विकेट है 22 गज का, उतना ही उनका बॉलिंग रनअप। अंतिम बॉल फेंकते हुए अपने कोटे की। बाएँ हाथ से एक बार फिर से धीमी गेंद, दिशा और लंबाई बहुत बढ़िया। ओवर पूरा हुआ, शानदार गेंदबाजी, केवल तीन रन इस ओवर में बने हैं। पाँच ओवर के बाद इकतालीस, पाँच विकेट के नुकसान पर। और यही क्रिकेट खेल की एक अनिश्चितता है जो हम सभी ने देखी। Shivshakti इलेवन ने पहले बल्लेबाजी शुरू की, पहले ओवर में दो रन बने, दूसरे ओवर में उन्होंने आठ रन बनाए, तीसरे ओवर में उन्होंने इक्कीस रन बनाए। तब ऐसा लग रहा था कि Shivshakti इलेवन तीन ओवर में इकतीस की रन संख्या से बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ेगी, लेकिन उसके बाद चौथे ओवर में सात और पिछले ओवर में तीन, पाँचवें ओवर में यानी।
फील्डर के बिल्कुल बीचों बीच थोड़ा सा फंबल और जिसका फ़ायदा उठाकर दूसरा रन भी पूरा किया। मोहित झाबा के स्कोर में इजाफा होता हुआ और अंपायर देखना चाहेंगे वहाँ से जो टीम के मेंबर बैठे हैं Shivshakti इलेवन के, उनका मानना था कि जब गेंद को रोकने का प्रयास किया गया तो गेंद बाउंड्री के बाहर चली गई थी या जो पैर है वो रोप पर आया था। अंपायर ने उसके लिए जो टूर्नामेंट में व्यवस्था है, लाइव टेलीकास्ट की, tenniscricket.in की टीम जो मल्टी सेटअप कैमरे के माध्यम से यहाँ उपस्थित है, इस टूर्नामेंट को उन अपने 19 लाख से ज़्यादा जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके पास पहुँचा रही है। Shivshakti इलेवन इकतालीस रन पाँच विकेट, छठे ओवर की शुरुआत हुई है, दो रन दौड़कर पूरे किए गए हैं और जो टीवी अंपायर हैं वो देखकर बताएँगे कि क्या ये चौका था या दो रन मिलेंगे Shivshakti इलेवन की टीम को। Shivshakti इलेवन और DR.RAZA Cricket Club, बहुत दो बड़ी टीमें हैं। DR.RAZA Cricket Club जिन्होंने पराजित किया था पहले मैच में भोपाल मैवरिक्स को नौ विकेट से, जो उसके बाद Shivshakti इलेवन को उन्होंने दो विकेट से हराया था। Sanjay Sharma double four double five team को सात विकेट से हराया था और प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबला बिल्कुल हारता हुआ मुकाबला जीता था आखिरी गेंद पर छह रन लगाकर। जाहिद ने ये शॉट खेला था और वहाँ से पहुँचे थे क्वार्टर फाइनल मुकाबले में। और हम बता दें कि हमेशा बाद में बल्लेबाजी की है DR.RAZA Cricket Club की टीम ने, यानी उनका अपने बल्लेबाजों पर पूरा भरोसा है कि उनके बल्लेबाज किसी भी टारगेट को चेस कर लेंगे। नौ विकेट, दो विकेट, सात विकेट और एक विकेट, ये जीत है DR.RAZA Cricket Club के नाम पर जो ग्रुप सी से क्वालिफाई होकर आई हैं। सी वन बने थे और Shivshakti इलेवन सी टू बनी थी। आपस में दोनों के बीच एक मैच खेला जा चुका है। इकतालीस रन पाँच विकेट, अंकुर खेल मैदान, the Dangal story presents Bhopal Premier League. 541 player auction में शामिल थे, जिसमें जो ए कैटेगरी के प्लेयर थे उनका umpires call, on field umpire आपका कॉल है ये। दो रन, पहली गेंद पर दो रन बने, स्कोर पहुंचेगा Shivshakti इलेवन का 43 पर।
हर टीम ने अपनी टीम में उस खिलाड़ी को चुना है जिसका अच्छा खासा नाम है अच्छा प्रभावशाली प्रदर्शन रहा है और निरंतरता रही है उनके प्रदर्शन में। स्कोर 43 फॉर 5 टॉस जीता इस मैच में Shivshakti इलेवन ने और टारगेट सेट कर रही है Shivshakti इलेवन की टीम। Shivshakti इलेवन जो ग्रुप सी से क्वालिफाई होकर आई है, सी टू की पोजीशन पर रहते हुए कप्तान है अभिषेक पांडे, जिनके नेतृत्व में ये टीम खेल रही है। पहला मैच वे हार चुके थे दो विकेट से DR.RAZA Cricket Club के विरुद्ध। उसके बाद अगले तीन मुकाबले उन्होंने बहुत बड़े अंतर से जीते हैं। Sanjay Sharma double four double five team को उन्होंने सत्तावन रन से हराया। भोपाल मैवरिक्स के ऊपर छियानवे रनों की जीत हासिल की, जो सबसे बड़ी जीत है इस टूर्नामेंट में। और pre quarter final S enterprises के विरुद्ध उन्होंने जीता चार रनों से। पारी का छठा ओवर चल रहा है, दो रन बनाए हैं पहली गेंद पर मोहित झाबा ने, उनका निजी स्कोर हुआ बत्तीस रन। दो अर्धशतक इस टूर्नामेंट में बनाने वाले एकमात्र बल्लेबाज Shivshakti इलेवन की ओर से। और इस बार तेज शॉट सीधा फील्डर के हाथ में जाता हुआ मोहित झाबा की पारी समाप्त हुई। बड़ा विकेट गिरा है Shivshakti इलेवन का, स्कोर है 43।
असद बेग अनुभव रखते हैं ढेर सारा TennisBallCricket का एक जाना पहचाना नाम है भोपाल शहर का, पूरे देश में ख्याति है असद बेग की और उनका अनुभव देखना है कितना काम आता है उन टीम, उनकी टीम के लिए। 43 फॉर 6 कश्मकश रहेगी इस मैच में। दोनों टीमें अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर से सजी हुई टीमें हैं और हर खिलाड़ी में ये क्षमता है कि वो अकेले के दम पर मैच जिता सकता है। 43 फॉर 6 एक फील्डर को असद बेग के लिए विशेष रूप से बैकवर्ड स्क्वायर लेग बाउंड्री पर भेजा जा रहा है। फाइन लेग का फील्डर शेर खान विकेट कीपर को बताते हुए कि पीछे और कोई नहीं है और उन्हें भी और बाईं तरफ कर दिया है। इसी मैदान पर खेलते हैं Sher Khan. Short fine leg पर बैकवर्ड पॉइंट पर कप्तान सरोज फील्ड सजाते हुए। 43 फॉर 6 बॉलर आदिल बड़ा शॉट लेने की कोशिश, गेंद पहुँच रही है ऑफ साइड पर। गेंद खेलना चाहते थे असद ऑन साइड पर। लेग बाय के सहारे एक रन आता हुआ खाते में। स्कोर पहुँचा इस एक रन के इजाफे के पर। का छठा ओवर चल रहा के बाद एक ओवर और बाकी बचा रहेगा। सैयद इमरान पर भरोसा कि वे कुछ न कुछ विशेष प्रयास करेंगे। एक गेंद खेली है, अभी कोई भी रन उन्होंने नहीं बनाया और बॉलर उनके सामने आदिल। बढ़िया bowling, round the wicket york कराने की कोशिश, गेंद को खेला मिड विकेट क्षेत्र में। पहला रन बहुत आराम से दोनों बैट्समैनों ने बनाया। जानते थे कि दूसरा रन कोई ऐसी संभावना उत्पन्न नहीं हो पाएगी। सैयद इमरान ने अपना खाता खोला, एक रन उन्होंने बनाया। Shivshakti 11 पहले बैटिंग करते हुए 45, 6 विकेट के नुकसान पर। रन रेट 7.94, धीरे धीरे रन रेट को नीचे किया है। पिछले दो ओवर बहुत अच्छे रहे हैं जिसमें केवल 10 रन बनाने दिए हैं Shivshakti 11 के बैट्समैनों को DR.RAZA Cricket Club के गेंदबाजों ने। Round the wicket Asad Baig बड़ा शॉट लेने की चेष्टा, एक रन के लिए दौड़ लगाई, थ्रो स्टंप पर नहीं लग पाया और लॉन्ग ऑन के फील्डर ने पीछे बैकअप किया। एक सिंगल, वो भी लेग बाय का। असद बेग ने दो गेंदें खेली हैं, रन नहीं आया, लेकिन लेग बाय शरीर पर लगने के बाद गेंद जब विकेट के आसपास जा रही है तो वे दौड़कर रन बना रहे हैं। स्कोर 46, छठे ओवर की लास्ट बॉल।
सैयद इमरान तेज शॉट, लेकिन बढ़िया फील्डिंग लॉन्ग ऑन के फील्डर की। जब देखा गेंद पर नहीं आ पाएँगे तो जगह पर ठहरे, उसके बाद जंप किया, गेंद को बाउंड्री लाइन के बाहर जाने से रोका। छह ओवर का खेल पूरा, छह ओवर के बाद स्कोर है सैंतालीस रन। बढ़िया गेंदबाजी, चौथे ओवर में सात, पाँचवें में तीन और इस ओवर में छह, यानी पिछले तीन ओवर में केवल सोलह रन बना दे, बनाने दिए हैं Shivshakti इलेवन की टीम को, जबकि ये ओवर ऐसे रहते हैं जिसमें ज़्यादा रन बनते हैं। तो शानदार बॉलिंग का मुजाहरा इस अंकुर खेल मैदान पर DR.RAZA Cricket Club की ओर से, जिन्होंने लीग मुकाबले में पराजित किया था Shivshakti इलेवन को। सैयद इमरान दो पर, असद बेग को अपना खाता खोलना है। और जो गेंदबाजी हुई है, आदिल ने अपना पहला ओवर किया, चार रन देकर एक विकेट उन्होंने हासिल किया है। हमारे अतिथिगण मंच पर विराजमान इस रोमांचक मुकाबले को देखते हुए the Dangal story presents Bhopal Premier League, नौवां दिन इस टूर्नामेंट का, कल लास्ट दिन रहेगा। एक क्वार्टर, दो सेमी और एक फाइनल मुकाबला कल खेला जाएगा। आखिरी ओवर जियाद को बुलाया है बॉलिंग के लिए। पहली गेंद फुल टॉस, धमाका होना चाहिए था लेकिन वाइडिश मिडॉन पर एक रन इस गेंद पर मिला बैट्समैन सैयद इमरान को। उनका निजी स्कोर हुआ दो, टीम का कुल स्कोर 47 फॉर 6। और कमर के ऊंचाई से ऊपर फुल टॉस गेंद जो नो बॉल डिक्लेयर की जाएगी, उसके लिए अंपायर ने टीवी अंपायर को कहा है कि आप देखकर बताएँ कि क्या गेंद कमर की ऊंचाई से ऊपर थी या नहीं। इस मैच के बाद दूसरा क्वार्टर फाइनल फेयर डिलीवरी, दूसरा क्वार्टर फाइनल होगा पैराडाइज इलेवन और अंकुर क्लब के बीच। अंकुर क्लब ने परसों अपना मुकाबला जीता था 40 रनों से, एक बड़ी जीत उनके नाम पर आई थी। एक सिंगल, स्कोर 48 फॉर 6। असद बेग के लिए लो फुल टॉस, हवा में शॉट, मिड विकेट के फील्डर केवल गेंद को देखेंगे, गेंद बाउंड्री के बाहर 6 रन। अनुभव ने अपना कमाल दिखाया, 50 रन पूरे हुए Shivshakti इलेवन के 6.2 ओवर्स में।
आखिरी ओवर, स्कोर पहुँचा शिव शक्ति इलेवन का साठ रन, छह विकेट के नुकसान पर। क्या ये एक फाइटिंग टोटल हो पाएगा या नहीं, ये देखने वाली बात रहेगी। अभी दो गेंद बाकी है। स्क्वायर लेग बाउंड्री पर बहुत लंबा छक्का और कहा जा रहा है कि सीधा खेलिए सीधा। संकेत दुबे कुछ संदेश लेकर आए हैं। आज अंतिम एकादश में शामिल नहीं है संकेत दुबे। लास्ट ओवर की दो बॉल, असद बेग पाँच गेंद पर बारह रन, दो छक्के 240 का स्ट्राइक रेट। 60 से रन संख्या कहाँ जाती है? पांचवी बॉल, एक और धमाका, लेकिन गेंद ऊँची है। लॉन्ग ऑन के फील्डर आएँगे, इस कैच को नहीं लपक पाए और यहाँ दूसरा रन भी पूरा किया असद बेग ने। किस्मत उन्हीं का साथ देती है जो बहादुरी भरे काम करते हैं, और वो बहादुरी दो छक्के लगाकर आखिरी ओवर में की थी असद बेग ने, इसलिए किस्मत उनके साथ रही। लॉन्ग ऑन के फील्डर ने थोड़ा सा कैजुअली लास्ट टाइम पर कैच लेने की कोशिश की थी, जिस कारण गेंद उनके हाथ से छिटक गई। चौदह पर असद बेग, छह गेंदें खेली हैं, 233 का स्ट्राइक रेट। Shivshakti इलेवन बासठ पे छह, लास्ट बॉल पारी की शिव शक्ति इलेवन के लिए। बॉलिंग कर रहे हैं जैद अली और मोमेंटम अपनी टीम के साथ लेकर जाएँगे। तीसरा छक्का इस ओवर में असद बेग के बल्ले से। अनुभव इसीलिए कहते हैं कि हमेशा काम आता है। सात ओवर के खेल के बाद अड़सठ रन कुल स्कोर पहुँचा। है और ये आज साबित हुआ। असद बेग नाबाद रहे, सात गेंदों पर बीस रन बनाए, दो सौ पिचासी के स्ट्राइक रेट से तीन छक्के उन्होंने लगाए और कुल मिला के शिव शक्ति इलेवन ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करते हुए अड़सठ रन बनाए छह विकेट के नुकसान पर, जिसमें मोहित झाबा ने बत्तीस का योगदान दिया, चार छक्के लगाए और दूसरे डबल फिगर में पहुँचने वाले बैट्समैन बजने असद बेग, जिन्होंने सात गेंदों पर बीस रन बनाए, तीन छक्के की सहायता से। कुल मिला के सात छक्के ही पारी में आए हैं। नैश बगैर खाता खोले आउट हुए, औसाफुर रहमान एक पर आउट हुए, कप्तान अभिषेक पांडे भी बगैर खाता खोले आज आउट हुए, कपिल ने तीन रन बनाए, फैजान ने एक रन बनाया, सईद इमरान तीन रन बनाकर नाबाद रहे।
आठ अतिरिक्त बॉलिंग कप्तान सरोश डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब की ओर से दो ओवर नौ रन दो विकेट, अरमान दो ओवर दस रन तीन विकेट, सिद्धार्थ महोबा एक ओवर इक्कीस रन कोई विकेट नहीं, आदिल एक ओवर चार रन एक विकेट और अंतिम ओवर 21 रन वाला था जो जैद अली का था, एक ओवर में 21। तो दो बड़े ओवर केवल आए हैं Shivshakti इलेवन के, तीसरा ओवर और सातवां ओवर। और अब जीतने के लिए लक्ष्य है इस मुकाबले में 69 रनों का। 42 बॉल्स 69 रन्स, रन रेट 9.71 रहा Shivshakti इलेवन का।
औसत इस मैच को जीतने के लिए DR.RAZA Cricket Club को चाहिए। ओपनर बैट्समैन मैदान पर भेज दिए गए हैं और देखना है किस तरह से अपनी पारी को खेलते हैं DR.RAZA Cricket Club के खिलाड़ी। जियाद अली स्ट्राइकिंग एंड पर और सैयद तारिक हैं नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर। गेंद सौंपी है हनीफ के हाथ में। पहली बॉल फुल टॉस, स्क्वायर लेग पर गेंद को फील्ड किया गया। एक टप्पे के बाद खाता खुला जायद अली का और एक रन आया DR.RAZA Cricket Club के खाते में। जीतने के लिए कुल उनहत्तर रन बनाने हैं। विकेट के पीछे असद बेग, टीम के सबसे अनुभवी खिलाड़ी। और अब दूसरे बल्लेबाज सैयद तारिक स्ट्राइकिंग एंड पर। पावर प्ले का पहला ओवर।
Left arm round the wicket, दूसरी गेंद पर भी एक सिंगल, कोई दिक्कत नहीं है इस तरह के सिंगल से शिव शक्ति इलेवन के खिलाड़ियों को, क्योंकि वे जानते हैं बड़ा ओवर ना आए, बड़ा शॉट ना लगे। बाकी सिंगल्स के साथ तो इस मुकाबले को जीतना बहुत मुश्किल। पहली दो गेंदें दोनों बैट्समैन एक एक रन बना चुके हैं। जियाद अली आज गेंदबाजी की 21 रन उनके ओवर में बने थे लास्ट ओवर में। इस बार बोल्ड, क्रॉस बैटेड स्ट्रोक लेने की कोशिश, गेंद बैट और पैर के बीच से गुजरती हुई स्टंप पर तेज गेंद के साथ पहला विकेट अर्जित किया। दो रन एक विकेट। बनाकर आउट। उस मैच में भी दोनों टीमों के बीच बहुत कश्मकश देखी गई थी और एक गेंद रहते मैच को जीता था DR.RAZA Cricket Club की टीम ने। कप्तान मैदान पर पहुँचते हुए सरोश, एक अच्छे ऑलराउंडर, टॉप ऑर्डर बैट्समैन, देखना है आज क्या करते हैं। पिछले मैच में जब आमना सामना हुआ था दोनों टीम का तो सरोश ने पाँच रन बनाए थे पाँच गेंदों पर और दोनों टीम की शुरुआत बिल्कुल एक जैसी। पहला विकेट पहले ही ओवर में खो दिया था शिव शक्ति इलेवन ने और यहाँ विकेट गिरा है तीसरी बॉल पर। सरोश सामना करेंगे गेंदबाज हनीफ का। इस टूर्नामेंट में बेस्ट बॉलिंग किसी मैच में है तो वो आसिफ के नाम पर है, मोक्ष इलेवन के गेंदबाज, जिन्होंने छह विकेट लिए थे डीसीसी डबराल के विरुद्ध प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले में कल जो मैच खेला गया था। इसके बाद पैराडाइज इलेवन और अंकुर क्लब मैदान पर आएँगे। राउंड द विकेट आते से ही पहली गेंद पर शॉट, लेकिन बढ़िया फील्डिंग। शॉर्ट मिड विकेट पर फील्डर हैं जिन्होंने गेंद को फील्ड किया, कोई रन नहीं बना इस गेंद पर। डॉट बॉल। अभिषेक पांडे कप्तान खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाते हुए लॉन्ग ऑन बाउंड्री लाइन पर खड़े हैं। मिड ऑफ ऊपर है, लॉन्ग ऑन पीछे।
सरोज के लिए बिल्कुल निचले हिस्से पर गेंद टकराई बल्ले के और साथ ही साथ रन के लिए दोनों बैट्समैन निकले। एक लेग बाय का रन खाते में जुड़ता हुआ पहला ओवर चल रहा है डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब, जिन्हें उनहत्तर रन चाहिए इस मैच को जीतने के लिए। अभी तक तीन रन बनाए हैं पाँच गेंदों पर। कप्तान सरोज को अपना खाता खोलना है। सैयद तारिक जो एक रन बनाकर खेल रहे हैं। पहले ओवर की आखिरी ball mid wicket boundary line पर दर्शक कैच को लेने के लिए दौड़े, छह रन। एक छक्का लगाकर इस ओवर को अपनी टीम के लिए एक अच्छा ओवर बना दिया। डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब पहले ओवर में नौ और वहाँ Shivshakti इलेवन ने पहले ओवर में दो रन बनाए थे, लेकिन उन दो रनों तक पहुँचने पे उन्होंने एक विकेट खो दिया था जो मैच की तीसरी बॉल पर गिरा था। और यहाँ भी वही स्थिति है कि तीसरी बॉल पर ही जैद अली के रूप में विकेट खोया है डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब की टीम ने। मुकाबला बहुत ही संघर्षपूर्ण होने की उम्मीद, क्योंकि आपस में एक बार दोनों टीमें भिड़ चुकी हैं। The Dangal story presents Bhopal Premier League 2024 में, जिसमें जीत हासिल की थी डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब की टीम ने। ये पहला क्वार्टर फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। आज तीन क्वार्टर फाइनल मुकाबले खेले जाने हैं। कप्तान सरोज आज देखना है किस तरह से कप्तानी पारी खेलते हैं। बहुत ज़्यादा उम्मीद है उनसे, उनके साथियों की, जो हमेशा ही टीम को मोटिवेट करते रहते हैं। एक अच्छे ऑलराउंडर हैं और कप्तानी कर रहे हैं इस Bhopal Premier League में अपनी टीम की नयन बॉलिंग के लिए। पहली गेंद फुल टॉस, लॉन्ग ऑफ का फील्डर गेंद पर पहुँचता हुआ। नो बॉल का संकेत पहले ही दे चुके थे umpire Jitendra Bhandari. Over stepping की नो बॉल और इस नो बॉल के साथ जीवनदान कहा जाएगा बैट्समैन के लिए, क्योंकि शॉट लेना चाहते थे मिड विकेट की तरफ, गेंद गई मिड ऑफ की तरफ, यानी गेंद की जो स्पीड है उसके साथ कनेक्शन नहीं बैठा पाए, गेंद पहले ही बल्ले पर आकर टकरा गई थी। मिड ऑफ के फील्डर ने हालाँकि कैच किया था जो थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर खड़े थे, पीछे की तरफ दौड़े, कैच को संभाला, पर यहाँ नो बॉल के साथ एक run doctor Raza cricket club की टीम को। दूसरा ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं नयन, ये पहला ओवर है नयन का।
जब आमना सामना हुआ था दोनों टीमों का लीग मुकाबलों में, तब नयन ने उस मैच में दो ओवर में 22 रन देकर दो विकेट लिए थे। सैयद इमरान सबसे घातक गेंदबाज रहे थे। दो ओवर में 12 रन देकर पाँच wicket, no ball. TV umpire ने देखकर बताया कि ये नो बॉल है, यानी जो फ़ील्ड अंपायर का डिसीज़न है वही बरकरार रहेगा। एक रन के साथ डबल फिगर में पहुँचता हुआ DR.RAZA Cricket Club, दस रन एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट। नयन है बॉलर। शॉर्ट गेंद, इंतज़ार किया और एक टप्पे के बाद गेंद कवर पॉइंट बाउंड्री के बाहर चार रन। शॉर्ट गेंद, सही निर्णय, सही शॉट, कोई जल्दबाजी नहीं की। पीठ थपथपाई कप्तान सरोज ने। ने अपने ऊपर धैर्य दिखाया, संयम दिखाया। बार बैट के निचले हिस्से में टकराई, फुल टॉस बनाकर गेंद को डीप स्क्वायर लेग के क्षेत्र में खेला। स्ट्राइक रोटेट की, अपने कप्तान को बल्लेबाजी के सिरे पर लेकर आए Syed Tariq. DR.RAZA Cricket Club 16 run एक विकेट। पावर प्ले का अंतिम ओवर, देखना है इस ओवर को कितना बड़ा बनाते हैं कप्तान सरोश और सैयद तारिक। बॉलर हैं नयन, टीम के अच्छे गेंदबाज, एक अच्छे ऑलराउंडर। हालाँकि आज एक और बढ़िया बॉल डाउन द विकेट गेंद जा रही है लॉन्ग ऑन की तरफ। एक फील्डर को पीछे रखा है, मिड ऑफ ऊपर रखा है, लॉन्ग ऑन पीछे रखा है और एक डीप स्क्वायर लेग पर फील्डर लिया है। पावर प्ले चलता हुआ, पावर प्ले की तीन गेंदें बाकी हैं। इस ओवर में अभी तक अच्छे खासे रन आ गए हैं, एक बड़ा शॉट आया है। हवाई फायर गेंद जाएगी शॉर्ट मिड विकेट पर, रन नहीं आया। स्कोर अभी भी ठहरा हुआ सत्रह पर। पहले ओवर में स्कोर था नौ, इस ओवर में सत्रह पर रन संख्या आ चुकी है, कुल सात रन बने हैं। एक और अच्छी गेंद, सुंदर कवर ड्राइव, लेकिन एक रन मिल पाएगा। फील्डर हैं कपिल, जिन्होंने गेंद को फील्ड किया। एक रन के इजाफे के साथ सरोज का व्यक्तिगत स्कोर हुआ दो, जो उन्होंने चार गेंदों पर बनाया है। और DR.RAZA Cricket Club उनहत्तर रनों का पीछा करते हुए अठारह रन एक विकेट पर।
फुल टॉस फिर से डाउन द विकेट, दूसरी बार इस ओवर में लॉन्ग ऑफ़ ऑन के फील्डर की तरफ़ गेंद पहुँचती हुई। एक सिंगल रन और 18 पर एक और इस रन के साथ 19 पर एक। दो ओवर के बाद 19 एक विकेट के नुकसान पर। पहला ओवर नौ रन वाला, दूसरा ओवर दस रन वाला। और इस लिहाज से देखा जाए तो एक अच्छी खासी स्थिति में पहुँच चुकी है डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब। नौ विकेट सुरक्षित उनके। नयन की गेंदबाजी, एक ओवर दस रन, कोई विकेट नहीं। उनके साथ हनीफ ने पारी का पहला ओवर किया था। उन्होंने एक ओवर में आठ रन देकर एक विकेट चटकाया था। दूसरे विकेट की साझेदारी सैयद तारिक और सरोश के बीच इस समय कुल सत्रह रनों की हो चुकी है। हाईएस्ट विकेट टेकर हैं अरविंद एच एम एकता शाहरिक इलेवन के, जिन्होंने चार मैचेस में बारह विकेट लिए। दूसरे नंबर पर चल रहे हैं सैयद इमरान Shivshakti इलेवन के, जिन्होंने तीन मैच में ग्यारह विकेट लिए। और तीसरे स्थान पर शिवम एस के एंटरप्राइजेस के, जिन्होंने चार मैच में दस विकेट लिए हैं। Shivshakti इलेवन के इमरान, जिन्होंने पाँच विकेट लिए थे एक मैच में, वो भी डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब के विरुद्ध, जब आपस में दोनों टीमों का मुकाबला खेला गया था। और सबसे बेस्ट बॉलिंग रही है अभी तक आसिफ की, मोक्ष इलेवन के छह विकेट डीसीसी डबराल के विरुद्ध कल प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले में, और पाँच विकेट अभी तक कुल चार बॉलर्स ले चुके हैं, जिनमें हर्ष हैं वीकेंड वॉरियर्स के, जिन्होंने टेरा वर्डे के विरुद्ध पाँच विकेट लिए थे। अरविंद एच एम एकता शारिक इलेवन, जिन्होंने आईसीसी भोपाल के विरुद्ध पाँच खिलाड़ियों को आउट किया। इमरान ने डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब के विरुद्ध पाँच विकेट चटकाए और गोलू मीणा ने पैराडाइज इलेवन के विरुद्ध प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले में पैराडाइज इलेवन की ओर से खेलते हुए आरसीसी बनखेड़ी के विरुद्ध प्री क्वार्टर फाइनल मुकाबले में पाँच विकेट लिए थे। डॉक्टर रजा क्रिकेट क्लब उनहत्तर रन चाहिए, दो ओवर में उन्नीस बना लिए हैं, अब फ़ील्ड फैलाई जा सकती है। दो ओवर पूरे हो चुके हैं, विकेट के पीछे असद बेग अपने अनुभव का लाभ देते हुए अपने साथियों को और उनके साथ खड़े हैं मोहित झाबा। ऑफ़ और ऑन साइड पर फील्डर बदलते हुए और यहाँ गेंदबाजी के लिए संतोष को गेंद सौंपी जा रही है। लॉन्ग ऑन के फील्डर ने आकर कुछ बातचीत की संतोष के साथ और वापस जा रहे हैं अपने जगह पर फील्डिंग के लिए। एक शॉर्ट फाइन थर्ड मैन, एक short fine leg point deep covers, Imran जहाँ पर खड़े हैं, कवर्स पर फील्डर थर्टी यार्ड सर्कल के अंदर और लॉन्ग ऑफ़, ये ऑफ़ साइड पर फील्डर, कवर्स के फील्डर को कवर पॉइंट की तरफ़ भेजा गया। पाँच फील्डर ऑफ़ साइड पर, चार ऑन साइड पर। इस फ़ील्ड की जमावट के साथ अपना पहला ओवर और पारी का तीसरा ओवर लेकर आ रहे हैं संतोष।
सामना करेंगे कप्तान सरोश। तीसरा ओवर, दो ओवर के बाद 19, एक विकेट। बाएँ हाथ से राउंड द विकेट, वाइड के साथ शुरुआत। सरोश अंपायर से कुछ कहते हुए कि शायद इस बॉल को नो बॉल करार दिया जाए, लेकिन जितेंद्र भंडारी अंपायर, अच्छे खासे क्रिकेटर, पूरे हिंदुस्तान में जिनका नाम रहा है, सेवाएँ दे रहे हैं इस टूर्नामेंट में। इस बार तेज गेंद, पहले ही बल्ला घुमा दिया था सरोज ने, हालाँकि शॉर्ट गेंद थी, थोड़ा सा इंतजार करते तो शायद कनेक्शन आ सकता था, लेकिन ये सब कुछ चलता रहता है क्रिकेट में। जानते हैं कि एक दूसरे के ऊपर तुरंत दबाव बनाया जाए और दबाव में खिलाड़ी या तो बिखरता है। एक और डॉट बॉल, पिछली दो डॉट बॉल कॉट बिहाइंड की अपील विकेट कीपर के द्वारा, जबकि गेंदबाज वापस चले गए थे अपने बॉलिंग मार्क की तरफ। इसको अलग अंपायर से पूछ रहे हैं, लेकिन कोई प्रभाव नहीं मुख्य अंपायर जितेंद्र भंडारी पर। और जो मैं बात कर रहा था, खिलाड़ी या तो बिखरता है या तो निखरता है प्रेशर में, दबाव के समय में। इसको अलग पर अंपायर आदिल और जितेंद्र भंडारी मेन अंपायर हैं इस समय। मैच को बहुत अच्छी तरह से संचालित कर रहे हैं। The Dangal story presents Bhopal premier league 2024, ये पहला क्वार्टर फाइनल खेला जा रहा है। आज कुल तीन क्वार्टर फाइनल मुकाबले खेले जाएँगे। इसके बाद तैयारी है अगले मुकाबले की। ग्रुप सी से पहले स्थान पर रहने वाली पैराडाइज इलेवन का मुकाबला होगा पूल जी में दूसरे स्थान पर रहने वाली अंकुर क्लब से। अंकुर क्लब ने प्री क्वार्टर में रेड अलर्ट को हराया 40 रन से और पैराडाइज इलेवन ने जीत हासिल की थी आरसीसी बनखेड़ी के विरुद्ध 35 रनों से। यानी पिछले जो मुकाबले हैं दोनों ही टीमों ने बड़े अंतर से जीते हैं। प्लेयर से रिक्वेस्ट है कि अंपायर के निर्णय का आप सम्मान करें, अपनी जगह पर पहुँच जाएँ। मेन अंपायर ने नॉट आउट करार दिया है तो आप अपनी जगह पर पहुंचें।
भाई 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 कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, है ना? नहीं नहीं कर रहे हैं वो आपके आपके आने से पहले ही बोला।
और वापस अपनी अपनी जगह पर जाते हुए Shivshakti इलेवन के खिलाड़ी। और यहाँ सरोज ने नया बल्ला मंगाया है। शायद उस बल्ले से उतना अच्छा कनेक्शन नहीं आ पा रहा है तो दूसरा बल्ला उन्होंने मंगाया। और साथ में टीम के जो कोच मैनेजर्स हैं, ऑनर्स हैं, उन्होंने भी कुछ ना कुछ संदेश ज़रूर पहुंचाया होगा कप्तान के पास। थोड़ा सा ब्रेक, और ऐसे ब्रेक में किस तरह से अपना संतुलन बना पाते हैं बल्लेबाज।
चालेल तुला मी तसं तसं काय होत असेल ना लवकर तुला मी कळवतो आधीच हा. करतो ना परत मी सकाळी मॉर्निंगला फोन हा. मॅचमधून हा.
फुल टॉस हवा में गेंद बाउंड्री के बाहर जाएगी छह रनों के लिए। खराब गेंद, सही नसीहत 26 पर एक। है तो बहुत दिक्कत आती है दोनों ही टीम के प्लेयर्स को। लेकिन इस बार वो दिक्कत आई गेंदबाजी करने वाली Shivshakti इलेवन की टीम को। स्कोर है 20 रन एक विकेट पर। तीसरा ओवर चल रहा है और तीसरे गेंदबाज संतोष गेंदबाजी कर रहे हैं। 26 पर एक। राउंड विकेट, एक और शॉट लेने की कोशिश, हालाँकि पैर बाहर निकालकर गेंद की पिच तक तो पहुँच गए थे सरोश, परंतु गेंद को जिस तेज़ी के साथ उछाल कर खेलना चाहते थे वो स्ट्रोक नहीं आ पाया। एक सिंगल रन उनके खाते में। DR.RAZA Cricket Club का स्कोर 27 एक विकेट के नुकसान पर। सरोज खेल रहे हैं 10 पर, 9 गेंदें खेली हैं और 6 गेंद पर सैयद तारिक ने बनाए हैं 13 रन। मुकाबला और ज़्यादा कड़ा होता जा रहा है। दो ओवर में 19 था स्कोर, इस समय तीसरा ओवर चल रहा है 27 एक विकेट पर। हवाई शॉट मिड विकेट पर फील्डर के पास गेंद जाएगी या बाउंड्री के बाहर जाएगी। कैच पकड़ा गया। संकेत दुबे एक्स्ट्रा प्लेयर हैं जो ट्वेल्थ मैन है, वो फील्डिंग के लिए आए हैं। बहुत अच्छी फील्डिंग करते हैं संकेत। पिछले मैच में भी उन्होंने बाउंड्री लाइन पर ऑफ साइड पर एक अच्छा कैच पकड़ा था और इस समय पारी समाप्त हुई सैयद इमरान की। कॉट संकेत दुबे, बोल्ड संतोष 13 रन।
से रिक्वेस्ट है कि आप मैच का जो टेंपो है वो बरकरार रखें, इस तरह से अतिरिक्त समय न लें, क्योंकि अभी दो मैच और खेले जाने हैं। और ये उन टीमों के लिए भी हम आग्रह करते हैं जो मैचेस खेलेंगी आने वाले समय में कि वे भी किसी तरह का समय नष्ट न करें, क्योंकि दो मैचेस खेले जाने हैं। हमारा जो शेड्यूल है वो लगभग 11 से साढ़े ग्यारह बजे का रहता है। जितनी देर में मैच होता है सभी के साथ दिक्कत होती है। कप्तान सरोज विकेट पर सिद्धार्थ महोबा भेजे गए हैं उनका साथ देने के लिए। 27 पर दो, DR.RAZA Cricket Club. बाएँ हाथ से बल्लेबाजी करते हैं सिद्धार्थ महोबा। और जब पिछला मुकाबला दोनों के बीच हुआ था उस समय सिद्धार्थ ने 9 रन बनाए थे, जो सेकंड हाईएस्ट स्कोर था DR.RAZA Cricket Club की टीम का उस मैच में। बॉलर तैयार इस ओवर की अंतिम बॉल फेंकने के लिए। कुल स्कोर है 27, 8 रन बने हैं इस ओवर में। एक अच्छा ओवर होता हुआ।
लेडीज बार पागल थे अपने पीछे। मैं अभी अब मैं क्या बोल छत्तीसगढ़ में था मैं। नवरात्रि देवी देखने गया था।
बाएँ हाथ के बल्लेबाज के लिए बढ़िया बॉलिंग, समझ नहीं पाए इस गेंद को। 3 ओवर का खेल पूरा, 3 ओवर के बाद स्कोर है 27 रन। कुल 8 रन इस ओवर में आए और एक विकेट भी खोया है टीम ने। एक ओवर कोई मेडन नहीं, 8 रन और एक विकेट।
छोटे।
Shivshakti 11 के कप्तान से एक बार पुनः अनुरोध, हर ओवर के बाद और जब भी समय रहता है हर्डल ना बनाए। समय हमारे पास उतना नहीं है क्योंकि 2 मैचेस और खेले जाने हैं, तो आपसे अनुरोध है कि आप अतिरिक्त समय न लें। दोनों अंपायर से भी रिक्वेस्ट है कि आप मैच को कंट्रोल करें।
और मल्टी सेटअप कैमरे के माध्यम से Tenniscricket.in की टीम इस Bhopal Premier League का लाइव टेलीकास्ट कर रही है। तो उनके जो कैमरे लगे हैं, दर्शक जो मैदान पर गुजरते हैं, कृपया ध्यान रखें, उनके कैमरे के सामने से आप लोग न जाएँ। चौथा ओवर, क्या चौथा बॉलर आएगा? जी हाँ, सैयद इमरान आ रहे हैं बॉलिंग के लिए और उनका सामना करेंगे कप्तान सरोश, जिनका व्यक्तिगत स्कोर है इस समय 10 रन, जो उन्होंने 9 गेंदों पर बनाए हैं। राउंड द विकेट, पहली बॉल एक कोण बनाती हुई short of good length ball, pitch होने के बाद थोड़ा सा अतिरिक्त उछाल के साथ विकेट कीपर असद बेग के पास पहुँची। स्कोर 27 पे दो, तीन दशमलव एक ओवर। और जैसे जैसे ओवर्स गुजरते जा रहे हैं, गेंदें गुजरती जा रही हैं, मुकाबले का रोमांच और देखने को मिल रहा है, मुकाबला और ज़्यादा कड़ा होता हुआ।
एजेंट से निकलवाना पड़ेगा
तेईस पर बयालीस,
दिवाली के बाद है। दिवाली दिवाली के दिन बोला कम उस दिन कोई नहीं ट्रैवल करेगा। एक तारीख का नाइट का। पहले से बुकिंग रहता है।
बड़ा शॉट लेने की चेष्टा, low full toss ball
Raigarh का आगे
short mid wicket पर पहुँची, लेग बाय का इशारा अंपायर जितेंद्र भंडारी का। इस अतिरिक्त के साथ DR.RAZA Cricket Club 28 दो विकेट पर। चौथा ओवर पारी का चल रहा है, बड़ा शॉट लेने की कोशिश सरोश और अब सिद्धार्थ की रहेगी।
ये दिल्ली जाके हम
सरोश ने तो वो काम नहीं किया, देखना है सिद्धार्थ किस तरह से उस काम को करते हैं। बाएँ हाथ के बल्लेबाज हैं, आकर्षक बल्लेबाजी करते हैं सिद्धार्थ। आज उनका दिन गेंदबाजी में उतना अच्छा नहीं रहा, गेंदबाजी में महँगा ओवर रहा था सिद्धार्थ का, जो पारी का तीसरा ओवर था। 21 रन बने थे उनके ओवर में। देखना है हिसाब किताब बराबर करते हैं या नहीं। लो फुल टॉस, स्क्वायर लेग पर सीधे फील्डर की तरफ स्ट्रोक जाता हुआ, बहुत जल्दी थ्रो किया, सरोश अपने आप को क्रीज के अंदर लेकर आए और DR.RAZA Cricket Club धीरे धीरे अपने स्कोर में बढ़ोतरी करता हुआ पहुँच चुका है इस समय 29 की रन संख्या पर। आधे ओवर्स निकल चुके हैं, यानी 21 गेंदें हो चुकी हैं, साढ़े तीन ओवर का खेल पूरा और इतने ही ओवर बाकी।
क्या देंगे? लेकिन वो है ना रायपुर के बाद।
स्टेशन बहुत है कौन से स्टेशन पे जाना है ट्रेन ट्रेन रुकता है किधर।
सरोज के बल्ले से निकला हुआ स्ट्रोक स्क्वायर के फील्डर गेंद को देख रहे हैं, दर्शकों के पास गेंद को पहुँचा दिया, छह रन। क्रिकेट क्लब के खाते में सरोज हैं सत्रह पर, सिद्धार्थ हैं एक पर।
जंक्शन मतलब
और थर्टी सेवन फॉर टू। थोड़ा सा प्रैक्टिस की सिद्धार्थ ने कि गेंद को किस तरह से खेलेंगे। शेडो फ्री हिट वाली बॉल सामने है सिद्धार्थ, दो गेंदों पर एक रन। बॉलिंग कर रहे हैं सैयद इमरान। इस टूर्नामेंट में 11 विकेट उनके नाम पर।
टीम नहीं बना रहा था।
मिड विकेट पर जहाँ पर उनके साथी खड़े हैं वहीं पर गेंद को पहुँचा दिया। ऑफ़ स्टंप पर गेंद जिसे मिड विकेट बाउंड्री लाइन के बाहर भेजा छह रनों के लिए। सिद्धार्थ का व्यक्तिगत स्कोर सात और DR.RAZA Cricket Club तिरालीस रन दो विकेट पर। चौथा ओवर, इस बार धीमी गेंद स्क्वायर लेग पर, एक टप्पे के बाद गेंद फील्ड होगी। ज्यादा बड़ा शॉट नहीं खेल पाए सिद्धार्थ, हालाँकि धीमी गेंद थी, सही तरह से इंतजार करते तो शायद स्कोर को बड़ा कर सकते थे। ओवर पूरा, चार ओवर के बाद स्कोर चवालीस रन।
एक तारीख के रात को बराबर?
सत्रह रन वाला ओवर मैच को DR.RAZA Cricket Club की ओर झुकाता जा रहा है और अब आपके सामने स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है 25 चाहिए जीतने के लिए और गेंदें बची हैं 18। 18 गेंद 25 रन। मैच को काफी हद तक अपनी तरफ झुका लिया है DR.RAZA Cricket Club की टीम ने, लेकिन अभी भी तीन ओवर का खेल बाकी है। कुछ भी हो सकता है इन तीन ओवर में। एक आध विकेट गिरता, गिरता है तो DR.RAZA Cricket Club के लिए दिक्कत होगी। अतिरिक्त समय यदि व्यर्थ होगा तो पेनल्टी का निर्णय कमेटी ने लिया है। जो भी टीम टाइम वेस्ट करेगी पेनल्टी उनके ऊपर लगाई जाएगी। चवालीस पे दो, चार ओवर के बाद 18 गेंदें बाकी, जीतने के लिए चाहिए 25 रन।
मेरा ही संदेश को दिया।
इमरान का ओवर 16 रन वाला। गेंदबाजी के लिए आए हैं नयन। पहली गेंद कवर्स की तरफ खेला और गेंद बाउंड्री के बाहर, चार रन। गेंद को फील करेंगे, दौड़कर आए हैं संकेत दुबे। स्कोर उनचास दो विकेट पर। चार दशमलव दो ओवर का खेल। नयन को दूसरे ओवर के लिए बुलाया है। भरोसा नयन के ऊपर और अब सरोश उनके सामने। उनचास दो विकेट पर DR.RAZA Cricket Club उनहत्तर चाहिए जीतने के लिए। उनचास पर टीम पहुंच चुकी है। सोलह पर बीस और इस बार हवाई फायर वाइडिश में डाउन बाउंड्री लाइन पर छह रन, पचास रन भी साथ में पूरे हुए DR.RAZA Cricket Club के। पचपन पर दो।
आउट होकर बड़ा शॉट लेना चाहते हैं। जो पिछली गेंद पर शॉट लेकर दबाव बनाया है, उसे और गहराना चाहते हैं सरोश। गेंद की लंबाई को कम किया, रोका रन बनाने से नयन ने सरोश को एक डॉट बॉल। तेईस पर सरोश, चौदह गेंदें खेली हैं। एक और धीमी गेंद, फिर से उसी दिशा में शॉट। और इस ओवर में दूसरा छक्का कप्तान सरोश के बैट से। रनों और गेंदों के फासले को बिल्कुल पलट के रख दिया है। और जितने भी खेल प्रेमी अंकुर खेल मैदान पर उपस्थित हैं, उन सभी का हार्दिक स्वागत है। और आपसे गुजारिश निरंतर हम कर रहे हैं कि बाउंड्री लाइन से पीछे हटकर बैठें। और आप देख ही रहे हैं कि एक एक रन कितना इंपॉर्टेंट है इस टूर्नामेंट में और प्लेयर किस तरह से खेल रहे हैं। सात चाहिए, छठा ओवर। मोहित झाबा पहली गेंद रोकते हुए रन बनाने से विकेट के बहुत नज़दीक से गेंद निकलती हुई बल्लेबाजी के सिरे पर सिद्धार्थ तेरह रन बनाए हैं, उन्होंने छह गेंदें खेली हैं, एक चौका एक छक्का उनके बैट से। सरोश और एक और हवाई फायर वाइडिश में डाउन बाउंड्री लाइन पर एक और छक्का, चार रन का इशारा अंपायर का। थोड़ा सा गेंद ने बाउंड्री लाइन के अंदर टप्पा खाया।
सेमीफाइनल में पहुँचने वाली पहली टीम बन गई है। मैन ऑफ द मैच कप्तान सरोश।